Hello everyone, welcome to my channel my work my passion. आज हम बनाएंगे आगे की neck design जो बहुत ही अच्छा है और आपको भी बनाने में भी अच्छा लगेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो ये हमारा पेस्टिंग पेपर है। पेस्टिंग पेपर मैंने सात इंच रखा है और गले की चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है। गले की लेंथ हम पाँच इंच रख रहे हैं, आप छः से सात इंच भी रख सकते हो। अगर आप छोटी लड़कियों के लिए बना रहे हैं तो पाँच इंच रखिए, बड़ी लड़कियों के लिए बना रहे हैं तो छः से सात भी आप रख सकते हो, क्योंकि गले का हर किसी के गले का पसंद और पसंद भी अलग-अलग होता है और लोगों का, कुछ लोगों का गर्दन गला बड़ा होता है, कुछ का छोटा होता है, तो उसके लिए ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला हमारा राइट है, एक रॉन्ग है, क्योंकि आप इसी में आप दो टाइप से कटिंग कर सकते हो। ये आपका राइट वाला है, दूसरा वाला था कि आप अगर चाहें तो यहाँ पे भी गहराई दे सकते थे, ठीक है। इस तरीके से हमें हाफ इंच से एक इंच तक एक्स्ट्रा रखना है पेस्टिंग पेपर को, ताकि हम इसे फोल्ड कर सकें, ठीक है। अब हमें क्या करना है, पेस्टिंग पेपर को जिस तरफ ये चमक वाला लग रहा होगा, एक तरफ आपको खुरदुरा नहीं एकदम प्लेन सा लगता है, उसी साइड से आपको प्रेस करना है, वो कपड़े में एकदम चिपक जाएगा, ठीक है। तो ये पेस्टिंग पेपर आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। आप इसी से अगर गले का शेप बनाते हैं तो बहुत ही प्यारा बनता है। तो इसको हम अच्छे से चिपका लेंगे। चिपकाने के बाद सूट की कटिंग हमने की हुई है। गले की कटिंग को और सूट का जो बीच का कटिंग होता है उसे हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम देखेंगे कि हमारा इधर उधर ना हो, उसके बाद हम उस पर सिलाई बनाना स्टार्ट करेंगे। पिन से हम सबको सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद हम इस पर सिलाई बनाना स्टार्ट करेंगे। जो हमने रेड कलर का निशान लगाया हुआ है सेम टू सेम उसी पे ही हमें सिलाई चलानी है, ना इधर ना उधर, बिल्कुल उसी पे आप चलाएंगे तो बहुत ही अच्छा सा आपका डिज़ाइन बन करके तैयार होगा। अगर आप इधर उधर चला देते हैं तो एक साइड का आपका डिज़ाइन अच्छा बन सकता है और एक साइड का बुरा लगेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप सेम जैसे निशान है वैसे ही बनाएंगे तो आपका परफेक्ट बनेगा। इसके बाद हमें क्या करना है, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल लेना है, लेकिन हाफ इंच छोड़ करके ही, बिल्कुल सिलाई में, सिलाई के पास से ही अगर आप कटिंग कर देंगे तो वहाँ कपड़े फटने के या फिर उधड़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। हाफ इंच आपको छोड़ करके ही कटिंग करना है। ये हो गया। इसके बाद हमें छोटे-छोटे से कट लगा लेने हैं ताकि पेस्टिंग पेपर जब हम उल्टे की साइड अगर पलट रहे हैं तो कोई भी हमें दिक्कत ना हो। उसके लिए हमें छोटे-छोटे से कट लगा लेनी है सभी तरफ, खास करके मोड़ पे हमें गहरा ही थोड़ा सा लगाना है, लेकिन सिलाई हमारी नहीं कटनी चाहिए।
ये हो गया। इसके बाद हमें पिन को निकाल लेना है। पिन को निकालने के बाद इस तरीके से भी आप इस पर सिलाई बना सकते हो, लेकिन हम तुरपई वाला बनाएँगे। अब हमें इस कपड़े को पीछे की साइड करके इस पर सिलाई बना लेनी है। इस सिलाई को कंप्लीट करेंगे। पीछे की साइड वाले कपड़े में ही हमें सिलाई बनानी है। उसके बाद फिर हमें ऊपर से सीधी की तरफ़ से ऊपर पे हमें सिलाई बनानी है, क्योंकि उससे बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। लेकिन अगर आप सिलाई नहीं बनाना चाहते हो तो आप ये सिलाई वाला स्क्रिप कर देंगे। पीछे अगर आप तुरपई अच्छे से कर देते हो, अच्छे से इसे प्रेस कर देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बैठ जाएगा। तो ये है हमारा सिलाई वाला। आपको ऐसे भी बना सकते हो और एक ये है, आप इसे पीछे की साइड में यहाँ पे तुरपई आप ज़रूर करेंगे, क्योंकि अगर ये उधड़ा हुआ रहेगा तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसे आप तुरपई कर लीजिए। अब एक ये है, जैसे हमने उसमें कटिंग की, सिलाई की, सेम टू सेम ऐसे ही करना है। और पीछे की साइड जैसे हमने कहा कि सिलाई बनानी है वैसे ही बनाना है। उसके बाद हम इस पर सिलाई नहीं बनाएँगे। आप देख सकते हो, बड़ी लड़कियों के लिए बना रहे हो तो छः से साढ़े छः इंच रखें, छोटी लड़कियों के लिए आप पाँच इंच रख सकते हो। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। ये है हमारा फाइनल लुक जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप ब्लाउज में भी ट्राई करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत सा लगेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Like, share and subscribe.